नमस्कार दोस्तों मैं कुंदन सर्मा आप लोग का फिट से वेलकम करता हूँ अपने चैनल YMW Solution में आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप चैनल लिंक फेंसिंग नीट का मैंनिफेक्शन बिजनस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल जान करें दिने वाला हूँ आप लोग इस वीडियो के अंतक जरू बन रहे हैं और चैनल पे नए है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरू कर लें तो मैं आप लोग बढ़ा दूँ कि फ्रेंट जितने भी अपने इंडिया के टिसान लोग है यानि कि जितने भी फार्मर लोग है अपने खेतों को जानवरों से बचाने के लिए जो है चैनलिंग फेंसिंग नेट का जो है यूज करते हैं जैसा कि आपको स्क्रीन पर दीख र तो बालकोनी को जो है यहाँ पे घिरने के लिए यानि कि फेंसिंग करने के लिए यहाँ पे चैनलिंग फेंसिंग नेट का ही यूज किया जाता है तो फैंस ऐसे और ही बहुत सारी यूज है जब आप मार्केट में आप सर्वे करेंगा तो फैंस यहाँ पे आपको पूरी evaluate कर सकेगें कि अगर आप इस business को start करते हैं तो आपका जो business है वो profit में रहने वाला है या loss में रहने वाला है तो फेट से यहाँ पे जो है आप पूरी तरह से जो है आप इसका evaluate करके तबी जो है आप इस business को start करें तो friends यहाँ पे अगर आप link chain fencing net का manufacturing business start करना चाते है तो यहाँ पे पहले हम दो देखेंगे कि आपको इस business को start करने के लिए आपको क्या क्या चीज की requirement रहती है यहाँ पे अगर आप channel link fencing का manufacturing business start करना चाते है तो यहाँ पे जो सबसे पहला requirement है आपको 500 square feet से लेके 800 square feet जो है आपके बास में area होना चाहिए जहाँ पे आप इस industry को setup कर सकते हैं इस area के अंदर जो है आपका production area, raw metallic storage area, finish crude area और admin का area include है उसके बाद जो है आपको अपने manufacturing unit के लिए यहाँ पे main power आपको रखने पड़ेंगे यहाँ पे एक skill main power आपको लगेगा उसके बाद जो है आपको एक semi skill person यहाँ पे लगने वाला है उसके बाद जो है यहाँ यहाँ प अगर आप marketing executive और supervisor यहाँ पे आप खुझ से करेंगे तो friends कहीं न कहीं यहाँ पे आपका पैसा जो है बहुत ज्यादा आपका safe होने वाला है उसके बाद जो ही यहाँ पे आपको electricity 5 kilowatt से लेके 8 kilowatt तर जो है आपको यहाँ पे requirement रहेगी आपको यहाँ पे देखेंगे कि आपक अपका अपर आपका अपरूब किया जाता है तो यहाँ पे सबसे पहले जो लाइसेश आ आपको जीएसटी नमबर लेना पड़ेगा उसके बाद जो है आपको MSME लेने पड़ेगे उसके बाद जो है आपको factory लाइसेश लेना पड़ेगा उसके बाद अगर आपको trademark का requirement है तब भी आप यहाँ पर trademark का registration ले, दिन उसके बाद अगर आप trademark लेते हैं, तो उसके बाद आपको ISO certificate भी यहाँ पर लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर मेरा personal opening यही रहेगा, कि जब आप initially इस business को start करें, तो आप trademark और ISO जो है, आप नहीं ले, तब भी आपके लिए फैदा है, क् जो दूसरा है, PME GP loan का है, और मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर अगर आप loan लेके start करते हैं, तो यहाँ पर कुछ आपको additional document की आपको requirement रहेगे, पहला जो document है, आपको यहाँ पर last year का, आपका ITR का requirement रहेगा, उसके बाद आपका जो भी बिजनस आप स्टार्ट करने चा तो कौन कौन से raw metal आपको यहाँ पर purchase करने पड़ेंगे, यहाँ पर raw metal में जो है, आपको galvanized wire roll का आपको requirement रहेगा, तो फेंस मेली आपको यही आपको raw metal लगने वाले हैं, अगर आप यहाँ पर channel link, fencing net का manufacturing भीने स्टार्ट करना चाते हैं, तो अब लोग यहाँ पर देखे हैं कि आपको यहाँ पर कौन से machine आपको purchase करना पड़ेगा, जिसके तुरू जो है आप इस product को अपने industry में आप बना सकते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं कि यह आपका machine है, आपको इस machine के तुरू जो है, आपको chain link, fencing net जो है, आपको manufacturing करना है, और इस machine का जो price है, यहाँ पर power का requirement आएगा, और अगर हम लोग इस machine के production capacity की बात करते हैं, इस machine का जो production capacity है, पचीस सो केजी, दस घंटा में जो है, यह आपको production करके देने वाली है, इस machine का जो weight है, 500 केजी है, तो यहाँ पर आपके डिपेंड करता है, कि आप कितने production capacity का यहाँ पर आप machine purchase करते हैं, तो उ आपका GST और transportation लेके मैंने यहाँ पर दो लाग रुपया मैंने consider किया है, तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर आपको इस business को start करने के लिए आपको total investment आपको कितना करना पड़ेगा, यहाँ पर जो सबसे पहला investment है, आपको land building, electrification और water installation में जो है, आपको धा करने के लिए, तो वो सारी license को लेने के लिए यहाँ पांच हज़र रुपया आपको लग जाएगा, उसके बाद आपको इस manufacturing business को start करने के लिए आपको raw material भी purchase करना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो raw material है, मैंने धाय लाग रुपय का investment दिखाया है, उसके जो है आपको यहाँ पर advertising और promotion में 5000 रुपय खर्च करने पड़ेंगे, उसके बाद जो है यहाँ पर working capital आपको 2 लाग रुपय का आपको हर एक मेने अपने पास रखना है, तब ही जाके आपका industry सही तरीके से चल सकेगा, तो यहाँ पर अगर आप total investment देखे तो आपको 9 लाग रुपय का यहाँ पर लगने वाला है, और मैं आपको उता दूँ कि friends, आप इस business को जो है 5 लाग में भी start कर सकते हैं, अगर आपकी पास में पहले से ही land building, electrification और water installation किया है, तो friends, आपका यह पैसा save हो जागा, बस यहाँ पर जो आपका machine का cost रहगा, वो आपको लगने वाला है, उसको आपको raw material purchase करना पड़ेगा, और यहाँ पर license लेने पड़ेगा, अगर आप यहाँ पर तीनों का investment अगर आप calculate करेगा, तो यहाँ पर आपका जो approximate है, 5 लाग में आप इस business को start कर सकते हैं, अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि अगर आप link channel, fencing net का manufacturing business start करते हैं, तो आपको इस business से आपको कितना profit हो सकता है, फेंट से यहाँ पर जो भी मैं आपको profit दिखा रहा हूँ, यह मैं अपने area के हिसाफ से दिखा रहा हूँ, यानि कि मेरे area में अभी channel link, fencing net का gap price है, तो उसी की हिसाफ से मैंने यहाँ पर profit आपको per kg पर दिखाया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, आपको जो है per kg पे 6-7 रुपय जो है आपको channel link, fencing net पे जो है आपको यहाँ पर बचत होता है, तो इसके हिसाफ से यहाँ पर देख सकते हैं कि आप per day 8 घंटे के shift में आप 1000 kg यहाँ पर production करते हैं, तो उसके हिसाफ से मैंने यहाँ पर जो profit है 6 रुपय पर consider किया है, तो इस इसके हिसाफ से जो आपका महिने का जो यहाँ पर gross profit है, आपका देख रुपय यहाँ पर आने वाला है, अगर आपको net profit आपको अपने manufacturing industry का निकालना है, तो इसके लिए आपके manufacturing industry का monthly कितना expense है, वो पहले आपको calculate करना पड़ेगा, उसके हिसाफ से जो है आपको यहाँ पर पर मत जो है आपको यहाँ पर expense करना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपको machine maintenance का 2000 पर पर मत लेकिए यहाँ पर calculate करके चल सकते हैं, उसके बाद जो है आपको electricity bill यहाँ पर 10,000 का यहाँ पर पर मत आने वाला है, इसके बाद जो ही यहाँ पर missliness मैंने यहाँ खर्च दिखाया तो यहाँ पर अगर आप total देखे तो आपको 40,000 पर पर मत जो है, आपको यहाँ पर expense आने वाला है आपके industry का, तो friends यहाँ पर देशकते कि मैंने आपके industry का net profit दिखाया है, जैसा कि आप लोग पता है कि जो total revenue था पर मत का 1.500 लाग था और यहाँ पर expense जो है आपका 40,000 है, तो इसके हिसाब से जो आपका industry है, उसका net profit जो है एक लाग दस दरपे आपका पर मत होने वाला है, तो friends इसी के हिसाब से जो है आप decide कर सकते हैं कि आपको इस business को start करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, यहाँ पर आप अपने local marketer survey करके जो है आप खुश से evaluate कर सकते हैं कि आ पूरा हम लोग यहाँ पर market strategy जो है हम लोग पुरत दिखने वाले हैं, friends यहाँ पर आपको अपने manufacturing product को sale करने के लिए आपकी local marketer जो भी wholesaler या distributor होगा तो friends पहले आपको उसको approach करना पड़ेगा और आपको उस wholesaler या distributor को जो है आपको अपने product के बारे में आपको बताना पड यार होगा, उसके बाद जो है आप इस product को sale करने के लिए आप यहाँ पर e-commerce platform को भी जो है आप use कर सकते हैं, friends मैं आपको example के लिए दिखा सकता हूं, friends यहाँ पर देख रहे हैं मैंने Amazon ओपन किया है, यहाँ पर देख रहे हैं कि Amazon में जो है आपका chain link fencing link जो है यहाँ बाबा हुआ है, ऐसे और यहीं बहुत सारे platform है, जहाँ पे आप खुद को as a seller register करके आप अपने product को sale कर सकते हैं, उसके बाद आप social media के विथरू sale कर सकते हैं, जैसे कि Instagram, Facebook, WhatsApp ग्रूप बना के भी आप sale कर सकते हैं, उसके बाद आप अपने local news paper में आप add निकाल सकते हैं, त सारे जो market strategy जो है, आप use कर सकते हैं, अपने manufacturing product को sale करने के लिए, जैसा कि मैं आपको हर एक manufacturing के वीडियो में आप लोग को बोलते रहता हूँ, जो भी manufacturing business आप start करना चाते हैं, तो उसके रिगार्ड जो है, पहले आपको market survey करना चाहिए, तब जाके जो है, आपको उस business को start कर जानकारी हो सकते हैं, तो बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में धन्यबाद, जैहीं